हेलो फ्रेंट्स मैं नमें राहूल सिंग अगें यह विडियो फ्रेंट्स कल हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें की देखिए इंडिगो की जो फ्लाइट से न वह उसकी सैट पर बुक हो रही थी ठीक न लेकिन आज की डेट में बुक नहीं हो रही है मैं अभी आपको दिख तो और अभी हम डेकिए डेट चेंज करके देखते हैं तो सीधे दस्तारी कर देते हैं क्या पता दस्तारी को कर रखा हो देखिए 10 को भी नहीं है ठीक है दोस्तों पंद्रे को भी नहीं है दोस्तों 19 जुलाई को भी नहीं है ठीक है तो देखिए दोस्तों ये एक थोड़ी सी बुरी खबर है इसका सैंस क्या बनता है देखिए इंडियों जो एरलाइन्स है ना वो काफी समझदारी से काम लेती है और यह तनी बड़ी कंपनी है कि यह बहुत सोच समझ की काम करती है ना तो देखिए इन्होंने जो यह कदम उठाया है वो इतनी आसानी से नहीं उठाया होगा किसी एविडेंस के मिलने पर इंडियों ठीक है ज्या तो यह ने कोई एविडेंस नहीं मिला कि गवरमेंट चलाएगी यह फिर इनका नहीं नही वाली है और कस्टमर को परलम आने वाली है उसकी जो इमेज है वो खराब होगी ठीक नहीं तो इसलिए शायदे नोंने अभी टिकेट बुकिंग कैंसल कर दी है तो देखिए कोई भी टिकेट बुकिंग नहीं हो रही है लाइफ दिखा रहा हूं है आपको ठीक है दोस्तों दो आपको शायदे यूद्ध डोट आइसी डोट गवर्मेंट डोट इन पर थी तो इस पर जब आप ट्रेकिंग करते हो आप कोई भी दोस्तों मैं आपके सामने डालता हूं ठीक है आपके दोस्तों यह अप्रूवल का मैसेज तो आ गया लेकिन आपको शायदे आपको यह बात नहीं पता होगी यह बहुत important चीज है कि approval जो है यह वाला वो केवल 21 दिनों के लिए valid है वो भी इस date से जिस date को यह मिलता है जैसे मानली जीए मेरे case में यह मुझे मिला मेरी family के लिए 14 तारीक को ठीक है यह 14 तारीक है दोस्तों तो 14 से जो 21 दिन ठीक है न तो 21 दिन के अंदर ही travel होना चाहिए नहीं तो आपको जो आपको approval मिला है वो valid नहीं रहेगा तो इसके regarding मैंने अभी बात की जो इस site पर जो customer care है यह वाला number तो इन पर मैंने बात की है तो देखिए वो लोग क्या बोल रहे हैं कि सर अगर आप 21 दिन तक travel नहीं करते हैं या आपकी family नहीं करती है तो क्या होगा कि वो valid नहीं होगा और वो मतलब use का नहीं रहेगा ठीक है जो यह approval मिला है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको दुबारा से registration करना पड़ेगा और उसका reply within 48 hours वो देंगे जैसा कि आज की date में भी वो जल्दी जल्दी reply कर रहे हैं तो उन्होंने यहीं बताया तो दोस्त कि इंडियन गवर्मेंट जो है अभी फ्लाइट भी नहीं खोल रही तो और जो इंडिगो की जो हो रही थी टिकेट बुकिंग वो भी उन्होंने बंद कर दी तो इसका मतलब कहीं नहीं जो इंटेंशन जो है वो अभी क्लियर नहीं गवर्मेंट की ठीक है ना तो क्योंकि कंपनी बहुत सोच समझ के करती है तो उन्होंने कल शुरुआत की और आज बंद कर दी तो हो सकता है कि कुछ इंटेंशन पता चली हो कि कर भी सकती हो नहीं भी कर सकती दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही ठीक है और प्लीज मेरी रिक्रस्ट है आप से सब्स्र विर खिरेखे।